अस्सलाम वालेकुम एंड welcome class. मैं हूं आपका teacher Syed Bakht. Second year mathematics 2.3 का क्वेश्चन नंबर 13 करने लगे हैं। इंटायरली सिमिलर है रिसेंट क्वेश्चन के साथ, कुछ भी डिफरेंट नहीं है। सिंपल सा मेथड है जो हम फॉलो करते आ रहे हैं रिसेंट क्वेश्चंस के साथ, वही करना है, कुछ डिफरेंट नहीं है। सिंपली आपने लेट कर लेना कि ये y के इक्वल है, तो मैं y के इक्वल लिख लेता हूँ, और दो ही स्क्वायर रूट में हम इसको एक ही स्क्वायर रूट में कर लेते हैं, और स्क्वायर रूट को लिखने की बजाय मैं उसकी लिख देता हूँ power. Why is that so, why I am writing the exponent? Reason आप जानते हो यार, <laughs> क्योंकि हम इसको डिफ्रेंशिएशन करने लगे हैं। तो यहाँ पे लिख देंगे differentiate with respect to x, और सिंपली क्या करेंगे, क्वोशेंट नहीं लगाएंगे, पहले पावर रूल लगेगा क्योंकि पावर मौजूद है। So when we are going to write d y over d x, सबसे पहले आएगी पावर वन ओवर टू, फिर पावर में से एक कम वन ओवर टू माइनस वन, और बगैर पावर के जो भी हमारा फंक्शन है, यानी कि पूरी की पूरी ये जो ब्रैकेट है, अब इस पूरी की पूरी ब्रैकेट का क्या आएगा, डेरिवेटिव। हाँ, ऊपर प्लस है ना, या ऊपर प्लस और नीचे माइनस। या I hope so ये स्टेप आपको पूरी तरह समझ आ रहा है, क्योंकि रिसेंट क्वेश्चंस में ये स्टेप सेम था। I hope so. Okay, let's continue. One over two as it is, ये जो एक्स स्क्वायर प्लस वन और नीचे है एक्स स्क्वायर माइनस वन, मैंने सेपरेट, चलें नेक्स्ट टाइम में सेपरेट करेंगे। अभी जैसे ये चल रहा है ना, इसको कैसे चलने देते हैं, x square plus one, x square minus one, ठीक है, one over two minus one यानी one minus two over two. Guys इधर क्या होगा, वही क्वोशेंट रूल, क्योंकि दोनों डिवाइड हो रहे हैं और इनका डिफरेंशिएशन फाइंड करना है, या we need to differentiate it. तो हमने वही वाला रूल लगाना जो हम सीखते आए हैं, नीचे वाली वैल्यू का स्क्वायर, एक्स स्क्वायर माइनस वन का स्क्वायर, नीचे वाला फंक्शन वैसे ही, ऊपर वाले फंक्शन का डेरिवेटिव माइनस ऊपर वाला फंक्शन वैसे ही और नीचे वाले फंक्शन का डेरिवेटिव एक्स स्क्वायर माइनस वन। अच्छा, आप देख रहे होंगे कि सिंपल सारे के सारे क्वेश्चंस हैं, फिर भी इनके आंसर सेपरेट आते हैं, क्योंकि एंड पे सिंप्लीफिकेशन डिफरेंट हो जाती है। तो बेटर यही है कि आप सारे पार्ट्स करो, कोई भी क्वेश्चन नहीं छोड़ना, ये मैं बार बार रिपीट करता रहता हूँ। Alright, let's continue. One over two as it is, x square plus one, x square minus one, one over two minus one था तो ये हो गया वन माइनस टू ओवर टू, तो ये फाइनल आंसर आया माइनस वन ओवर टू। लीजिए, इसका काम तो तमाम हो गया। अब हमें इसको सॉल्व करना है। जरा देखिएगा, नीचे है एक्स स्क्वायर माइनस वन का स्क्वायर, तो क्या फॉर्मूला अप्लाई कर दें a minus b whole square? बिल्कुल नहीं, इसको ऐसा कभी नहीं करना, इसको ऐसे ही रहने देना, एंड पे देखेंगे क्या करना है। इधर आ गया एक्स स्क्वायर माइनस वन, ये एज it is है। इधर क्या हुआ, यानी एक्स स्क्वायर का भी डेरिवेटिव और वन का भी डेरिवेटिव, जैसे मैं हमेशा करता होता हूँ अभी भी वही करूंगा। एक्स स्क्वायर प्लस वन है ना, या प्लस वन, इसका हमने क्या निकालना है गाइस, डेरिवेटिव। तो आप जानते हो ना कि एक्स स्क्वायर का डेरिवेटिव अलग हो जाएगा और वन का डेरिवेटिव अलग हो जाएगा।
और ऐसी सिचुएशन में क्या होगा, पावर पहले टू एक्स आएगा इसका डेरिवेटिव। आप निकाल के देख सकते हो, क्योंकि अब आप इस लेवल पे आ चुके हो कि अब मैं आपको ऐसे लिख दूं कि सर इसका आंसर आने वाला टू एक्स और इसका आंसर आने वाला जीरो, तो फाइनल आंसर आएगा टू एक्स। तो अब आप इस मुकाम पे आ चुके हो कि मैं ऐसा कर सकूं आपके साथ कि आप समझ भी सको और मैं डायरेक्ट लिख सकूं कि इस पूरी चीज़ का डेरिवेटिव आने वाला टू एक्स और वन का डेरिवेटिव आने वाला जीरो। तो टू एक्स ही आएगा, लेकिन चलें एक स्टेप और के लिए लिख दिया ताकि थोड़ी सी तो एक्सप्लेनेशन हो जाए। सर हम क्या करें, हम भी डायरेक्ट लिख दें? बिल्कुल नहीं, आपने इतने ही स्टेप्स लंबे करने हैं ताकि मार्क्स पूरे आ सकें। आगे आ गया एक्स स्क्वायर प्लस वन, और इधर भी वही वाली बात कि एक्स स्क्वायर जो है, एक्स स्क्वायर इसका डेरिवेटिव आ गया टू एक्स, माइनस आया माइनस, और वन का डेरिवेटिव आएगा zero. And I hope so कि अब आपको कंप्लीटली समझ आ रही है, किसी किस्म की कोई भी कंफ्यूजन अब हो नहीं रही, होनी भी नहीं चाहिए, क्योंकि अब आप इस लेवल पे आ चुके हो कि डाउट ना हो। I hope so. Let's continue. Okay, one over two as it is. यार हमने क्या देखा कि एक्स स्क्वायर प्लस वन की पावर ऊपर है माइनस वन ओवर टू, और इसके ऊपर भी तो पावर है एक्स स्क्वायर माइनस वन की पावर है माइनस वन ओवर टू, तो इन्हें अलग अलग लिख दिया, क्यों वो जब सॉल्व करेंगे तो बेटर होगा। अब जो बचा उसे ज़रा लिख लेते हैं। ये चीज़ बन गई टू एक्स, मैं इसको पहले लिख रहा हूँ, और एक्स स्क्वायर माइनस वन, क्योंकि ये मल्टीप्लाई हो रहे हैं तो इन्हें ऐसा लिखा जा सकता है। Okay, two x x square minus one, ये एक ही चीज़ है। ये जो माइनस है ये वाला, ये यहाँ आ गया, ठीक है। आगे क्या पड़ा हुआ टू एक्स, ये वाला टू एक्स, ठीक है, ये पहले लिख दिया, लिख सकते हैं, ज़्यादा तो होती है क्योंकि मल्टीप्लाई हो रहे हैं। और क्या आया एक्स स्क्वायर प्लस वन, और बहुतों को समझ आ गई होगी नेक्स्ट टाइम में क्या होने वाला है। जीनियस हो आप लोग भी हैं, या I know, क्योंकि मैथ जब हम करते रहते हैं तो हमारा ब्रेन तेज होता रहता है। लीजिए फाइनली ये चीज़ बन गई, this is as it is, दोनों की पावर को अलग अलग लिख दिया, two x x square minus one, ये पूरी की पूरी चीज़ ये आ गई, माइनस एज it is, और ये चीज़ बन गई two x into x square plus one. I hope so यहाँ तक तो कोई कंफ्यूजन नहीं है, ठीक है। तो नेक्स्ट स्टेप आगे कर लेते हैं, one over two, one over two, x square plus one की power minus one over two, x square plus one की power minus one over two, x square minus one की पावर माइनस वन ओवर टू। साथ साथ देखते रहिएगा या ताकि अब मैं कोई गड़बड़ ना करूं, या क्लियर है, ठीक है, ओके। इसमें क्या हुआ, हमने ये देखा कि टू एक्स दोनों में मौजूद है, या देखो अगर गौर से टू एक्स यहाँ पर भी है, टू एक्स यहाँ पर भी है, तो टू एक्स को कॉमन ले सकते हैं, it means ले सकते हैं ना, बिल्कुल सही, हम टू एक्स को कॉमन ले लेंगे। बात को ठीक से समझना या कोई कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए। अगर हम टू एक्स को कॉमन ले लेते हैं तो ये हो गया एक्स स्क्वायर माइनस वन, मैं इसको ब्रैकेट में लिख देता हूँ एक्स स्क्वायर माइनस वन, ठीक है, माइनस ये बीच वाला माइनस, और आगे आ गया x square plus one, x square plus one. लीजिए यहाँ तक तो I hope so आपको कोई कंफ्यूजन होनी नहीं चाहिए किसी किस्म की कि हमने टू एक्स को कॉमन ले लिया तो अंदर आया एक्स स्क्वायर माइनस वन, ये वाला माइनस और आगे ब्रैकेट में एक्स स्क्वायर प्लस वन, ये टू एक्स और ये टू एक्स खत्म हो गया और इसकी जगह एक टू एक्स आ गया क्योंकि कॉमन ले लिया। तो ये जो ब्लू वाली ब्रैकेट है ये समझने के लिए ऐसे कर लीजिए, ठीक है। नीचे क्या पड़ा हुआ है, एक्स स्क्वायर माइनस वन का स्क्वायर। मैं साइड पे होके थोड़ा सा दिखा देता हूँ ताकि आपको कोई कंफ्यूजन ना हो। This whole thing becomes same. इन दोनों में से टू एक्स कॉमन ले लिया, टू एक्स खत्म हो गया, x square minus one minus x square plus one और नीचे वाली वैल्यू एज इट इज। या आई होप सो कोई कंफ्यूजन नहीं है। लेट्स कंटिन्यू, क्योंकि अब सॉल्व होने लगा है। ब्रैकेट्स को ओपन कर देते हैं। ये आ गया वन ओवर टू, ये एक्स स्क्वायर प्लस वन की power minus one over two as it is. Bracket में ओपन करने लगा हूँ तो आप जरा गौर से समझिएगा, ठीक है। ये जो एक्स स्क्वायर माइनस वन की पावर माइनस वन ओवर टू है और एक्स स्क्वायर माइनस वन की पावर टू है। एक स्टेप और कर लेते हैं ताकि, अ, ब्रैकेट ओपन करने में आपको समझने में प्रॉब्लम ना हो जब मैं ब्रैकेट ओपन करूँ। ये मल्टीप्लाई का सिंबल डाल देता हूँ, चलो। अ, क्यों डाउट में आ रहा हूँ मैं, नहीं आ जाएगी समझ आपको, डोंट वरी। ये टू एक्स आ गया। अब ब्रैकेट की, इस ब्रैकेट की बात करते हैं, एक्स स्क्वायर माइनस वन, ये ब्रैकेट ओपन कर दो, minus x square minus plus minus one. क्योंकि मुझे टेंशन हो रही थी कि आपको समझ आएगी कि नहीं, तो मुझे आप पे कॉन्फिडेंस दिखाना चाहिए, आ जाएगी समझ आपको इंशाल्लाह। ओके, नीचे आ गया एक्स स्क्वायर माइनस वन की पावर टू। अब क्योंकि ये मल्टीप्लाई का सिंबल है, यानी कि ये मल्टीप्लाई हो रहे हैं, तो जो ऊपर नीचे वैल्यूज लिखी हैं वो कटती हैं और जो मल्टीप्लाई हो रही हैं उनकी पावर्स ऐड होती हैं अगर वो सेम हो तो। क्या देखा कि ये टू भाई साहब इस टू भाई साहब से कट आउट हो गए। जी बिल्कुल सही। अब जरा एक एक स्टेप करके कर लेते हैं। एक्स स्क्वायर प्लस वन की पावर माइनस वन ओवर टू, तो अगर मैं इसे नीचे ले आऊँ एक्स स्क्वायर प्लस वन की पावर माइनस वन ओवर टू को, तो नीचे आके हो जाएगी एक्स स्क्वायर प्लस वन की पावर पॉजिटिव वन ओवर टू। लीजिए ये चीज़ तो सॉल्व होगी। अब इसकी बात करते हैं, एक्स स्क्वायर माइनस वन की power minus one over two, x square minus one की पावर टू, इसका मतलब ये कि एक्स स्क्वायर माइनस वन की पावर ये वाला टू और इसकी पावर माइनस वन ओवर टू, ये ऐड हो गए, तो प्लस माइनस माइनस। समझ आया मैंने क्या बोला, क्या लिखा? या ये आप लिख सकते हो, समझ सकते हो, क्योंकि अब इस लेवल पे आ चुके हो। इन दोनों की पावर्स क्या हो जाएंगी, ऐड हो जाएंगी, क्योंकि दोनों की बेसिस सेम है। तो two minus one over two, I hope so ये तो अब समझ आ रहा है, इसमें तो कोई डिटेल में जाने की जरूरत नहीं है। ऊपर क्या हुआ, ये जो एक्स है भाई इसे नहीं भूलना, या एज इट इज, अक्सर स्टूडेंट इसे भूल जाते हैं, इसे नहीं भूलना, ये यहाँ पे मौजूद है। वन किसी भी चीज़ से मल्टीप्लाई हो उसकी फर्क नहीं पड़ता। अब ब्रैकेट में क्या हुआ, अगर आप ब्रैकेट को गौर से देखो तो ये जो एक्स स्क्वायर है ये माइनस एक्स स्क्वायर से कट आउट हो गया। हम्म, सो सॉल्व होता जा रहा है। तो माइनस वन और माइनस वन बचे माइनस टू, कोई कंफ्यूजन तो नहीं? आई होप सो यहाँ तक क्लियर है। अब ऊपर क्या बचा, माइनस टू एक्स और एक्स स्क्वायर प्लस वन की पावर स्क्वायर रूट है, तो उसको स्क्वायर रूट में ही लिख देते हैं एक्स स्क्वायर प्लस वन। और ये भाई साहब के साथ क्या हुआ, x square minus one, two to the four, four में से वन गए तो थ्री। लीजिए, that is your final answer. And hopefully आपको अच्छे से समझ भी आ गई हो, क्योंकि मैं स्टेप एक एक करके बता रहा हूँ। कोशिश यही है कि डिटेल में चले जाया जाए क्यों, ताकि समझ आ जाए। तो कोशिश मेरी आई होप सो के कामयाब हो गई हो। प्रैक्टिस ज़रूर करनी है, एक दफ़ा खुद करने की कोशिश ज़रूर करनी है, और जहाँ पे कोई भी कन्फ्यूजन हो वीडियो को पीछे करके देखो कि सर ने यहाँ पे क्या किया है, और पेन से रजिस्टर के ऊपर अपने हाथ से करने की कोशिश ज़रूर करो। जब आप पेज पे अपने हाथ से सॉल्व करोगे तो उससे फ़र्क पड़ेगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक अपना और अपने घर वालों का बहुत ख्याल रखिएगा। खुद आप सबको बेहद खुश रखिए और बहुत कामयाब करे। खूब मेहनत करते रहिए लेकिन स्मार्ट वर्क के साथ। अल्लाह हाफिज़ क्लास।